तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग जानते हो कि यहाँ पे भारत सरकार ने ये रूल चेंज कर दिया है कि भाई अब आप अपने आधार कार्ड में कोई भी करेक्शन अपने साइबर कैफ़े से नहीं करवा सकते हो, उसके लिए आपको आपके पोस्ट ऑफिस जाना ही पड़ता है। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी मेल आईडी चेंज कर सकते हो अपने आधार कार्ड में, पोस्ट ऑफिस जाकर कौन सा फॉर्म फिल करना है, कंप्लीट डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है, आज की वीडियो में आपको प्रॉपर गाइड करने वाला हूँ। तो फ्रेंड, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग जानते हो कि अब पोस्ट ऑफिस में ही सारा का सारा आधार करेक्शन होता है। अब आप कहीं भी बाहर साइबर कैफ़े पर अपने आधार कार्ड में करेक्शन नहीं करवा सकते हो। तो ऐसी कंडीशन में बहुत से लोग क्या करते हैं कि इस फॉर्म को फिल करने में मिस्टेक कर देते हैं, या फिर उनको प्रॉपर नहीं पता होता है कि भाई हमको क्या-क्या फिल करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है, जिससे कि उनके समय और पैसे की बहुत ज़्यादा बर्बादी होती है। लेकिन आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कैसे प्रॉपर वे में बहुत आसान तरीके से आपकी मेल आईडी को अपडेट करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लग सकते हैं यहाँ पे, आप ये फॉर्म कहाँ से मिलेगा, आज की वीडियो में आपको प्रॉपर गाइड करने वाला हूँ। फ्रेंड, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है यार, आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो किंतु चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हो, जबकि सपोर्ट करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है। फ्रेंड, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कॉन्टेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड, यहाँ पे आपको फॉर्म पूरी तरीके से ब्लैंक मिलेगा, यानी कि यहाँ पे आपको कुछ भी टिक नहीं मिलेगा और ना ही आपको यहाँ पे किसी प्रकार का कुछ भी भरा हुआ मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं फॉर्म आपको मिलेगा कहाँ। भाई ये फॉर्म आपको आपकी पोस्ट ऑफिस में मिल जाएगा और आप चाहो तो इस पर्टिकुलर फॉर्म को अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए अब, अब हम इसको फिल करते हैं। भाई फिल करने के लिए हमको क्या है, मेल आईडी चेंज करनी है। क्या करनी है फ्रेंड, मेल आईडी। सबसे पहले ऊपर की ओर आते हैं, यहाँ लिखा हुआ है क्या, रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट। पहले इसका मतलब समझिए भाई, इसका मतलब क्या है। रेजिडेंट का मतलब होता है फ्रेंड कि आप इंडिया के रहने वाले हो, यानी कि आप लोकल इंडिया के ही रहने वाले हो। Non resident, non resident Indian का मतलब क्या है कि आप इंडिया के रहने वाले नहीं हो, लेकिन आप इंडिया में रह रहे हो। मतलब ये कि हो सकता है कि आप किराए से रह रहे हो या फिर आपका कोई बिजनेस हो। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है कि आप कौन हो। अगर आप इंडिया के मूल निवासी हो, भारत के मूल निवासी हो, तो यहाँ पे आप टिक कर दीजिए, और अगर आप इंडिया के रहने वाले नहीं हो तो आप यहाँ पे भी टिक कर सकते हो। चलिए अब आते हैं थोड़ा सा नीचे की ओर। तो फ्रेंड 2.1 में आपको आपकी प्रॉब्लम सेलेक्ट कर लेनी है। भाई हमारी प्रॉब्लम क्या है, हमको क्या चेंज करना है, मेल आईडी। तो मेल आईडी पे आपको बड़ा सा टिक लगा लेना है। भाई मेल आईडी पे आपको टिक लगा लेना है। उसके बाद आपके आधार कार्ड में जो आपका फुल नेम लिखा हुआ है वो फुल नेम आपको यहाँ पे लिख देना है। प्रॉपर वे में फ्रेंड लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ। आपको यहाँ पे लिख देना है आपका पूरा नाम जो आपके आधार कार्ड में लिखा हुआ है। यहाँ पे आता है जेंडर। जेंडर में आप मेल हो फीमेल हो, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। एज आप कितने साल के हो, चौदह साल के हो, पंद्रह साल के हो, बीस साल के हो, पच्चीस साल के हो, जितने भी साल के हो आप यहाँ पे लिख सकते हो इस तरीके से न्यूमेरिक वे में। उसके बाद नीचे की ओर आता है क्या, डेट ऑफ बर्थ। भाई आगे की ओर आता है डेट ऑफ बर्थ, आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिख देनी है।
प्रॉपर वे में। अगर आपके आधार कार्ड में सही है आपकी डेट ऑफ बर्थ तो आपको यहाँ पे वेरीफाइड टिक करना है, और अगर आधार कार्ड में आपकी डेट ऑफ बर्थ सही नहीं है तो आप सही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखिए और डिक्लेयर्ड पे आप टिक कर दीजिए। यहाँ पे नीचे को आता है क्या है एड्रेस। भाई प्रॉपर एड्रेस आपको एक लाइन में आपका लिख देना है पहले, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे पूरा का पूरा आपको एड्रेस यहाँ पे शो करना है। जैसे आपका हाउस नंबर क्या है, आपकी स्ट्रीट क्या है, रोड क्या है, आपका लैंडमार्क क्या है, हाउस नंबर के बाद यहाँ पे एरिया कौन सा पड़ता है आपका, सेक्टर एरिया, लोकेलिटी कुछ भी, विलेज आपका गांव कौन सा है, पोस्ट ऑफिस आपकी कौन सी लगती है आपके एरिया पर, तो आप यहाँ पे प्रॉपर डिटेल फिल कर सकते हो। डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है, स्टेट कौन सा है, पिन कोड क्या है आपके एरिया का, मोबाइल नंबर आपको वही फिल करना है भाई जो आपके आधार कार्ड में लगा हुआ हो, मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। आपको यहाँ पे मिस्टेक बिल्कुल नहीं करनी है, वही मोबाइल नंबर आपका फिल करना है जो कि आपके आधार कार्ड में लगा हुआ हो। अगर आपको नहीं पता कि मेरे आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लगा है तो आपको इसको खाली छोड़ देना है। यहाँ आता है मेल आईडी। भाई मेल आईडी अब आपको यहाँ पर आपकी लिखना है, क्या करना है फ्रेंड, लिखना है। प्रॉपर मेल आईडी आप लिख दीजिए at the rate Gmail dot com जो भी आपकी मेल आईडी है प्रॉपर आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। अब यहाँ पे आते हैं डिटेल ऑफ, यानी कह सकते हो एक विटनेस आधार कार्ड आपको लगाना ही पड़ेगा, आपके माताजी का, आपके पिताजी का, आपके गार्जियन का, ताकि एक प्रूफ के लिए यानी कि आईडी प्रूफ के लिए एक आधार कार्ड आपको लगाना पड़ता है, मतलब डिटेल आपको देनी पड़ती है। यहाँ पे ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये आपसे पोस्ट ऑफिस मांगती है, तो यहाँ पे आपको परेशान नहीं होना है। जैसे फादर का है, पिताजी का है, तो टिक कर लेना पिताजी पर, तो आप पिताजी का नाम लिख दीजिए जो उनके आधार कार्ड में पड़ा हुआ है, उनका आधार नंबर लिख दीजिए यहाँ पे प्रॉपर बेस में, कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड। उसके बाद नीचे की ओर आपको आ जाना है। भाई नीचे की ओर आप आएंगे तो यहाँ पे आईडी, आपको मेल आईडी चेंज करने के लिए किसी प्रकार की कोई भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट बेस्ड पर टिक नहीं लगाना है। बहुत से लोग यहाँ पर गलती भी कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको यहाँ पर किसी प्रकार की कोई भी नहीं लगाना है। डॉक्यूमेंट बेस्ड यहाँ पे आपको कुछ नहीं होगा, क्यों? क्योंकि आपको मेल आईडी चेंज करनी है भाई, मेल आईडी में आपके डॉक्यूमेंट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे इस तरीके से आपका ये फॉर्म फिल हो चुका है। थोड़ा सा नीचे की ओर आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, नेम, आपको आपका नेम फिल कर देना है। क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे आपको आपका नेम लिख देना है जो कि आपके आधार कार्ड में है, वही सेम टू सेम जो हम लोग यहाँ पे फिल किए थे फुल नेम में, आपको यहाँ पे आपका नेम लिख देना है। और हाँ, यहाँ पे आपको आपकी सिग्नेचर करनी है, वही सिग्नेचर करनी है जो कि आप सिग्नेचर अभी तक करते आए हो। ऐसा ना हो कि आप जल्दबाजी में कुछ भी सिग्नेचर कर दो, नहीं भाई, आपको वही सिग्नेचर करने हैं, लीगल सिग्नेचर जो आप हर जगह करते हो। उसके बाद आते हैं थोड़ा सा और नीचे, तो यहाँ लिखा हुआ क्या, एप्लीकेंट सिग्नेचर, यहाँ पे आप सिग्नेचर कर दीजिए अपने फिर से। अगर आप पढ़े लिखे हो तो, अगर पढ़े लिखे नहीं हो फ्रेंड तो कोई दिक्कत नहीं, आप अपना अंगूठा भी लगा सकते हो इन दोनों जगह पे, कोई प्रॉब्लम नहीं फ्रेंड, आप पढ़े लिखे नहीं हो तो यहाँ पे आप दोनों जगह अंगूठा लगा सकते हो। और यहाँ पे आपको आपके नाम लिखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आपका फॉर्म भरेगा वो आपका नाम लिख देगा, कोई दिक्कत नहीं, आपको परेशान नहीं होना है। तो यहाँ पर फ्रेंड अब आपका जो फॉर्म है वो पूरी तरीके से फिल हो चुका है। इस फॉर्म को आप जब भी अपने पोस्ट ऑफिस में लेके जाओ तो अपने साथ एक आधार कार्ड ले जाना ओरिजिनल, जिससे कि वो आपको पता कर पाए कि भाई आपके पास ओरिजिनल आपका आधार कार्ड है और उसी ओरिजिनल आधार कार्ड का नंबर देख के वो आपका अकाउंट ओपन करेगा और आपकी मेल आईडी को अपडेट कर देगा प्रॉपर वे में। तो फ्रेंड, मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.